तो ये सीधी तस्विरे प्रधानमंत्री नरेंदर मोधी की दक्षिन अफरीका से जहां वो पहुँच चुके हैं और पहुँचने के बाद भारती समुदाय के लोगों के साथ उनकी ये मुलाकात और मुलाकात के इन तस्विरों ने एक बाद फिर से बता दिया कि पीम मोधी क लोगप्रिता किस तरीके से दुनिया भर के अलग-अलग देशों में है तमाम लोग प्रधानमंत्री मोधी से यहां पर हाथ मलाने की कोशिश करते हुए और ये तस्विर बहत दिल्चस्प एक बच्चा बकाइदा पूजा की थाली लेकर पहुँचा हुआ है थाली में ति लगतार निकल कर सामने आ रही है इससे पहले पियमोधी जब उन्होंने अफ्रीका में लैंड किया तो उसके बाद एरपोर्ट पर उनका जबरदस स्वागत भी किया गया पारम पर एक तरीके से नरत दिखाया गया लेकिन ये तस्वीरे अपने आप में बहत दिल्चस्प ह जहां पर ये बच्चा मोधी के लिए पूजा की थाली लेकर पहुंचा है पियमोधी का दक्षिन अफ्रीका दौरा इस बार का बेहत खास रहने वाला है जिसे लेकर अलग-अलग जानकारिया निकल कर सामने आ रही है ब्रिक्स शिकर सम्मेलन में हिस्सा लेने के लिए प्र के साथ में दिपक्षिय बाची जो है वह हो सकती है और खास तोर पर दुनिया भर की निगाएं शी जिन पिन के साथ संभवता होने वाली मुलाकात पर बनी हुई है तो पंदरवे ब्रिक्स सम्मेलन का ये दरश जहां पर धक्षिन अफ्रीका के राश्पती स्रील रामफोस के स्पेशल इन्वाइटी के तौर पर प्रधानमंत्री पहुंदी पहुंचे हैं 22 से 24 अगस तक प्रधानमंत्री मोदी का ये दौरा है हलाकि दौरे पर जाने से पहले प्रधानमंत्री मोदी ने बाखायदा एक बयान भी दिया था जिसमें नोंने कहा था दिपक्षिय बै एथेंस ग्रीस के लिए रवाना होंगे इस बात की जानकारी भी पिया मोदी खुद दे कर गए थे लेकिन फिलाल ये तस्वीरें दक्षिन अफरीकी सरजमी से हाला कि दक्षिन अफरीका के साथ भारत का अपना एक पुराना नाता रहा है खास तोर पर क्रिकेट के लिहाज से और यही वज़े रही शायद कि प्रधान मंतरी मोदी के दोरे से पहले दक्षिन अफरीका के तमाम दिगज किर्केटर्स ने प्रधान मंतरी मोदी के स्वागत में कई सारे वीडियो भी जारी किये लेकिन इन तस्फीरों से जो अभी आपके सामने हैं अपन्दाजा लगा सकते हैं बच्चों में भी प्रधानमंत्री मोदी को लेकर एक खास उत्सुकता जो है वो रहती है हलाकि ये तमाम लोग वो लोग है जो भारतिय मूल के हैं और अफ्रीका में रहते हैं और माना जा रहा है कि इस बार के ब्रिक्स सम्मेलन में इसमें जो देश सामिल हैं उनके विस्तार को लेकर खासी निगाहें तमाम देशों की होने वाली हैं लेकिन इन तस्वीरों के साथ जो भी अपडेट पल पल की प्रधानमंत्री मोदी के ब्रिक्स सम्मेलन को लेकर आती रहेगी वो आप तक पहुंचाते रहेंगे